बच्चों, आज हम बसंत पुस्तक का पाठ अठारह, संघर्ष के कारण मैं तुनक मिजाज हो गया धनराज का पठन पाठन करेंगे। इसकी लेखिका विनीता पांडे जी हैं। संघर्ष के कारण मैं तुनक मिजाज हो गया। धनराज हॉकी के सुप्रसिद्ध खिलाड़ी धनराज पिल्लई के 35 वर्ष के हो जाने पर विनीता पांडे द्वारा लिखा गया एक साक्षात्कार है। इसमें धनराज पिल्लई के बचपन से लेकर अब तक की प्रमुख घटनाओं का वर्णन किया है। धनराज पिल्लई का बचपन खिड़की पुणे की तंग गलियों में व्यतीत हुआ था और अब वह मुंबई के हीरानंदानी पवई कॉम्प्लेक्स में महाराष्ट्र सरकार द्वारा दिए गए फ्लैट में रहते हैं। धनराज पिल्लई का बचपन अनेक कठिनाइयों से भरा हुआ था। उनका परिवार बहुत गरीब था। इनके दोनों बड़े भाई हॉकी खेलते थे। धनराज भी हॉकी खेलना चाहता था, परंतु उसके पास हॉकी स्टिक खरीदने के पैसे नहीं थे। वह अपने साथियों की स्टिक उधार मांगकर खेलता था। जब इनके बड़े भाई का भारतीय कैंप में चुन लिया गया तो उन्होंने धनराज को अपनी पुरानी स्टिक दे दी थी, जो धनराज के लिए बहुत अमूल्य स्टिक बन गई थी, क्योंकि यह उनकी अपनी थी। धनराज जब 16 वर्ष के दुबले पतले छोटे बच्चे जैसे चेहरे वाले दिखाई देते थे तो इन्हें सन उन्नीस में मणिपुर में खेले जाने वाली जूनियर राष्ट्रीय हॉकी खेलने का अवसर मिला। सन 1986 में इन्हें सीनियर टीम में चुन लिया गया था और यह मुंबई आ गए थे। इसी वर्ष इन्होंने और इनके बड़े भाई ने मुंबई लीग में बेहतरीन खेल खेलकर धूम मचा दी थी। 1988 में ओलंपिक के लिए चुने जाने की आशा थी, परंतु सत्तावन खिलाड़ियों की सूची में भी इनका नाम नहीं था। उन्नीस में उन्हें ऑलविन एशिया कप के लिए चुन लिया गया और तब से लगातार प्रगति पथ पर अग्रसर रहे हैं। बच्चों, विनीता पांडे ने जब उनसे तुनक मिजाज होने का कारण पूछा तो उन्होंने इस स्वभाव का कारण अपने बचपन से जुड़ा बताया। वह स्वयं को बहुत असुरक्षित अनुभव करते थे। उनकी माँ को उनके पालन पोषण के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती थी। वे स्वयं को बहुत स्पष्टवादी मानते हैं। वे अपना गुस्सा रोक नहीं सकते थे। अन्य लोग उन्हें उकसाते थे। उन्हें ज़िंदगी में छोटी छोटी चीज़ों के लिए संघर्ष करना पड़ा था, इसलिए वह चिड़चिड़े हो गए।
धनराज पढ़ाई में एकदम फिसड्डी थे। वे दसवीं तक ही पढ़ पाए। उनका मानना था कि यदि वह हॉकी के खिलाड़ी ना होते तो शायद उन्हें चपड़ासी की नौकरी भी ना मिलती। अब उन्हें गर्व है कि वह बैचलर ऑफ़ आर्ट्स भले ही नहीं है, परंतु बैचलर ऑफ़ हॉकी तो हैं। अपनी शादी के लिए स्वयं को मास्टर ऑफ़ हॉकी कहते हैं। वह भावुक भी बहुत हैं। वह किसी को कष्ट नहीं देख सकते। वह अपनी गलतियों पर माफ़ी मांगने से भी नहीं संकोच करते। धनराज अपने मित्रों व परिवार की बहुत इज़्ज़त करते हैं। वे अपनी माता से बहुत प्रेरणा प्राप्त करते हैं। चाहे भारत में या विदेश में रहें, रात में सोने से पहले अपनी माता से ज़रूर बात करते हैं। अपनी बड़ी भाभी कविता को भी वह अपनी माँ के समान मानते हैं और अपनी प्रेरणा स्रोत कहते हैं। धनराज कृत्रिम घास पर पहली बार राष्ट्रीय खेलों में 1988 में नई दिल्ली आने पर खेले थे। वे बार बार मैदान को छूकर देख रहे थे कि कैसे कृत्रिम घास उगाई है। उनके पास पहली कार एक सेकंड हैंड अरमांडा थी, जो उनको पहले एम्प्लॉयर ने दी थी। वे मुंबई की लोकल ट्रेन में सफ़र करते थे। एक बार एक पत्रकार ने उनकी फ़ोटो भीड़ भरे प्लेटफॉर्म पर खींचकर अखबार में छाप दी कि हॉकी प्लेयर पिल्लई अभी भी लोकल ट्रेन में सफ़र करता है। वे अपनी कमाई को व्यर्थ में नहीं गंवाते थे। उन्होंने पैसा जमा कर अपनी बहन की शादी की। माँ को हर महीने पैसे भेजते थे। आज उनके पास फोर्ड आइकन गाड़ी है, जो उन्होंने 2002 में खरीदी। पहले तो वह अपने परिवार की आर्थिक तंगी दूर करने में ही लगे रहते थे। विदेश जाकर खेलने से जो उन्हें राशि मिलती, उससे पुणे के भाऊ पाटिल रोड पर दो बेडरूम का एक छोटा सा फ्लैट खरीदा। उन्हें हॉकी ने हर स्थान पर प्रतिष्ठा दिलाई है। इस प्रकार बच्चों, इस पाठ में हमने हॉकी के प्रसिद्ध खिलाड़ी धनराज पिल्लई के जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त की। अगले पाठ में हम एक नए विषय के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।